Hi friends, मैं pavinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी game once again chess olympiad की है, Budapest हंगरी में जो चल रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ अभी तक का भारत का प्रदर्शन संतोषजनक है। भारत का मुकाबला ईरान से हुआ था, तो भारतीय खिलाड़ी एक दूसरे के सामने ईरानियन खिलाड़ियों के साथ थे। भारत के दोमराजू Gukesh थे Parham Maghsoodloo से। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ डी फोर के साथ Parham Maghsoodloo ने शुरू किया। Gukesh का रिप्लाई डी फाइव का आया, सी फोर हुआ, E six, knight C three, C five, C takes D five, E takes D five, knight F three, then knight F six from black side. G three, knight C six, bishop आया जी टू स्क्वायर पर, then C takes D four, knight पर अटैक बना, knight takes D four, bishop आया सी फाइव स्क्वायर पर, नाइट पर प्रेशर जरूर बना है, तो ये नाइट गया बी थ्री स्क्वायर पर वापस बिशप पर अटैक बनाने के लिए। बिशप हटा बी सिक्स स्क्वायर पर और इसके बाद यहाँ कैसल किया Parham Maghsoodloo ने। Then हुआ डी फोर, नाइट पर अटैक बना, हटाना पड़ेगा, क्लियर पेसेस तो मैं नहीं कहूँगा। खैर नाइट गया ए फोर स्क्वायर पर और यहाँ बिशप को टारगेट करने की तैयारी है। देखिए, चलिए बिशप अगर नहीं रास्ते बन जाते हैं सब चीज़ों के। खैर फिलहाल Gukesh ने अब कैसल किया, रुक आया ई वन स्क्वायर पर फ्रॉम वाइट साइड, then हुआ एच सिक्स, बिशप गया एफ फोर स्क्वायर पर। और अब मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर बिशप जाता है, हटता है तो ज़रूर एक्सचेंज होंगे। खैर bishop E six, light square bishop यहाँ Gukesh ने डेवलप किया, knight at B goes to C five. और फ्रेंड्स ये मूव मैं अच्छा मानता हूँ। देखिए पॉसिबिलिटी है बिशप पर अटैक बनाना, बिशप पेयर का एडवांटेज नहीं दे सकते ओपोनेंट को। तो Gukesh ने कहा कि ठीक है, मैं अपने बिशप को डी फाइव स्क्वायर पर ले जाता हूँ। Then हुआ knight takes B six, eliminate किया यहाँ पर bishop, A takes B six, knight पर अटैक बना और knight takes B seven. Friends ये मूव बहुत इंटरेस्टिंग है। देखिए Parham ने क्या किया है, बी सेवन स्क्वायर पर रखे हुए पॉन को लिया है। अब इस नाइट के भागने के लिए रास्ते कौन से है? है पॉसिबल रास्ता एक, वहां से निकलने की गुंजाइश तो है, लेकिन वो इतना स्ट्रांग नहीं है, स्पेशली जब यहाँ ये जी पॉन आके पुश होगा तो प्रॉब्लम तो है। यहाँ पर Gukesh ने एक अच्छा खासा पॉन का लालच दिया, देखते कौन फायदे में रहेगा। क्वीन डी सेवन, नाइट पर अटैक बना, then हुआ ई फोर, ई फोर होने के बाद बिशप पर टारगेट है। और फ्रेंड्स यहाँ तो थोड़ा सा मैं कहूँगा वाइट बिल्कुल करेगा, पहले करना पड़ा इन परसेंट। डी टेक सी थ्री, अब दो ऑप्शन है, एफ टेक सी थ्री की ठीक ठाक नहीं, उसके बाद फिर वही यार, नहीं तो पौनी बिशप फंसने वाली बात हो जाएगी। रास्ते अपने हैं दोनों खिलाड़ियों के पास। खैर यहाँ खेला गया रुक टेक सी थ्री, बिशप अभी भी फंस सकता है, लेकिन कोई नहीं, निकलने की गुंजाइश रहेगी। मतलब बिशप को आप एक्सचेंज के लिए लगा सकते हैं। नाइट के साथ इश्यूज है, लेकिन हाँ वो आपने सॉर्ट आउट कर लिए हैं। खैर नाइट गया बी फोर स्क्वायर पर, बिशप पर डिफेंस भी हो गया है और नाइट पर अटैक बन गया है। नाइट को हटाओ यहाँ से, ये गया डी सिक्स स्क्वायर पर, जो टारगेट था वहीं पहुंचा। Bishop takes G two, king takes G two होने के बाद फ्रेंड्स क्या Gukesh यहाँ इस जी पॉन को आगे पुश कर पाएंगे?
देखिए वाइट के पास कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो Gukesh के साथ भी कुछ प्रॉब्लम्स है, जैसे कि नाइट अनडिफेंडेड है, तो थोड़ा बहुत एडवांटेज वो यहाँ ले सकते हैं। ऑब्वियस है जी पॉन आगे पुश होने के बाद रुक जाएगा बी बी थ्री स्क्वायर पर नाइट पर अटैक बनाने के लिए। अब नाइट बचो बिशप लो, वट एवर इट इज़, जिस तरह से गेम आगे बढ़ती रहेगी। खैर यहाँ खेला गया rook at A goes to D eight, rook के ऊपर रुक लगा है। देन हुआ रुक बी थ्री, वही हुआ नाइट पर अटैक बना जिसकी उम्मीद थी। फिलहाल ब्लैक के नाइट के साथ कोई इशू है नहीं, क्या करें, ये नाइट गया वापस डी फाइव स्क्वायर पर। फ्रेंड्स अब ज़रूर खतरा आ चुका है, ये देखिए बिशप हटाना पड़ा ई फाइव स्क्वायर पर। देन हुआ क्वीन ई सिक्स, बिशप पर अटैक बना, क्वीन गई यहाँ से डी फोर स्क्वायर पर। फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर ऐसा कौन खिलाड़ी होगा जो ये कहेगा कि मैं यहाँ नहीं ले सकता इस, देखें जरा रुक टेक्स डी सिक्स क्यों नहीं हो सकता, बिशप टेक्स डी सिक्स होने के बाद क्वीन डी सिक्स आएगा और उसके बाद देखिए रुक्स की आप बैटरी तैयार कर लो, कोई इशू नहीं है। नाइट फिलहाल थोड़ी देर के लिए पिन हो जाएगा, लेकिन नाइट के ऊपर नाइट का डिफेंस है तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात रहेगी नहीं। आ, आप पॉन को ले सकते हो, हाँ वो भी एक एडवांटेज था, तो था वहाँ पर कुछ ना कुछ मटेरियल मिल जाता। खैर नाइट जी फोर के ऑप्शन को यहाँ चुना गया और बना यहाँ बिशप पर अटैक। देखिए यहाँ ये बिशप पर अटैक ज़रूर है, लेकिन साथ ही साथ आप यहाँ पॉन पर टारगेट भी लगा सकते हैं। लेकिन क्या ये यहाँ जी सेवन पॉन को अभी लिया जा सकता है वाइट के द्वारा स्पेशली? अगर Parham यहाँ बिशप टेक्स जी सेवन के लिए फिलहाल जाएंगे तो इतना फ्रूटफुल मूव कम से कम नहीं रहने वाला है। आप इस बिशप को मान के चलिए कि बहुत हद तक संभव है कि वो ट्रैप होने की चांसेस है। नाइट ऑलरेडी फंसा हुआ है यहाँ पर, और ये नाइट की चेक देते हो तो आपको डिस्कवर्ड अटैक भी क्वीन के ऊपर नजर आता है, तो काफ़ी गेम कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है वहाँ से। खैर यहाँ खेला गया रुक डी वन, चलिए सब्र से काम लिया गया, ठीक है। आप मेरा बिशप लो, मैं आपका नाइट लूंगा, गेम में बिल्कुल इक्वल रखता हूँ। नाइट ई सेवन, ठीक है फ्रेंड्स, अब हो चुका है गेम सही। नाइट के ई सेवन स्क्वायर पर आने के बाद देखिए Parham के दिमाग में क्या चल रहा था मैं एग्जैक्टली अभी श्योर नहीं। आप बिशप को कैसे बचाएंगे, बिशप के साथ तो इश्यूज हैं, no doubt about it. Bishop takes G seven यहाँ खेला गया, लेकिन Gukesh ने यहाँ अपने नाइट को रखा एफ फाइव स्क्वायर पर, forking queen and bishop. Friends यहाँ ये गेम फंसती है। देखिए नाइट को तो बेवकूफ़ी वाला मूव है, क्योंकि आपको दूसरे नाइट से यहाँ चेक दे रही है कि डिस्कवर्ड अटैक के साथ क्वीन गंवानी पड़ जाएगी, तो क्वीन जाकर रुकी एफ फोर स्क्वायर पर। नाइट पर अपने प्रेशर तो बिल्कुल है Gukesh का, उल्टा यहाँ भी आपको बिशप के साथ भी इश्यूज हैं। नाइट एक्स जी सेवन खेला गया, रुक टेक्स बी सिक्स हुआ, चलिए ये भी ठीक है, लेकिन एडवांटेज नहीं है, रुक अनडिफेंडेड रहेगा। देन हुआ F five, H three, knight पर अटैक बना, ये गया ई फाइव स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर देखिए गेम में काफ़ी कुछ ठीक है। अगर मैं बात करूं एडवांटेजेस की, Gukesh के पास एडवांटेज है एक कंप्लीट नाइट एक्स्ट्रा होने का।
वहीं Parham के पास एडवांटेज है दो क्लियर स्ट्रॉन्ग पासर्स का, एक पीस डाउन है, तो अपने एडवांटेज को क्यों ना एक्सप्लॉइट किया जाए, क्यों ना इस ए पॉन और उसके साथ साथ इस बी पॉन को आगे भगाना शुरू कर देना चाहिए था। मेरे ख्याल से ए फोर अच्छा मूव होता, अच्छा होता, लेकिन यहाँ खेला गया नाइट सी फोर। फ्रेंड्स आप यहाँ कहेंगे कि ये देखिए ठीक है क्वीन पर अटैक ज़रूर बन रहा है, लेकिन आप कहेंगे यार सीधा सीधा Gukesh सॉरी Parham ने अपना नाइट सेक्रीफाइस कर दिया, Gukesh क्यों ना ले इसको, और हुआ भी वही क्वीन टेक्स सी फोर, लेकिन मेटेरियल एक्शन बिल्कुल बिल्कुल इक्वल रहेगा। कैसे? रुक टेक्स डी एट, अब रुक टेक्स सी एट ही करना पड़ेगा, चेक देकर दूसरा रुक को मार जाएगा नहीं तो। Rook takes D eight then queen takes C five, knight for knight, बिल्कुल इक्वल हो गया। लेकिन ऐसा होने के बाद जो गेम लगभग अभी तक इक्वल चल रही थी वो ऑल ऑफ अ सडन उसका पूरा टिल्ट Gukesh की तरफ मूव कर गया है। लेकिन आप सोचेंगे यार अभी तो ऐसा कुछ है नहीं। मेरी नज़र में Gukesh को अब इस नाइट की जरूरत थी भी नहीं, देखा जाए। रुक डी वन चेक यहाँ direct, sorry rook D one not check, directly यहाँ खेला गया। देखिए अगले मूव में आपको ये कुछ चेक्स नजर आ रही हो। अब वाइट कैसे इस गेम को थोड़ा आगे बढ़ा है, देखिए वाइट कम से कम अपने रुक को बी सेवन स्क्वायर पर ले जाकर ये चेकमेटिंग थ्रेट आपको नजर आ रही है, वो काम नहीं कर सकता क्योंकि क्वीन से चेक होगी और रुक को कर दिया जाएगा एलिमिनेट। क्लियर है। वाइट ज़्यादा से ज़्यादा एक चेक दे सकता है, चेक के बाद ये किंग जाएगा एच सेवन स्क्वायर का पर और उसके बाद कोई चेकमेट जैसा कुछ होना नहीं है, नाइट का अपना बाकी का काम कर चुका होगा। तो रुक बी थ्री यहाँ Parham ने किया। अब रुक बी थ्री से फ्रूटफुल कुछ सॉल्व नहीं होता क्योंकि क्वीन एफ वन चेक तो होगा ही होगा। फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर अगर मैं आपसे कहूँ ये चेकमेटिंग थ्रेट, आप कहोगे कि हाँ थोड़ा व्हाइट का किंग फंसता हुआ तो नजर आ रहा है, स्क्वायर्स कम हो रहे हैं उसके लिए। King F three, queen H one check, king F four. और फ्रेंड्स आप वीडियो को पॉज करके रखें और जो कोई भी नेक्स्ट मूव यहाँ चला जा सकता है उसे जरा इमेजिन करें, जिस मूव के चलने के बाद फाइनली यहाँ रिजाइन करना पड़ गया किसको, Parham Maghsoodloo. फ्रेंड्स रुक डी फाइव का मूव कितने लोगों की नज़र में आया? मुझे नहीं लगता, मतलब मेरी नज़र में बिल्कुल नहीं आया था। देखिए सीधा सीधा क्वीन पर अटैक। अब चेकमेटिंग थ्रेट कैसे है, आप यहाँ इस किंग की पोजीशन को देखिए, रुक की वजह से यहाँ no doubt about it F pawn पर डिफेंस हो चुका है, बस नाइट को जंप करना है चेकमेट करने के लिए। उसके बाद आपको एक क्वीन से चेक और चेकमेट भी नजर आ गई होंगी। खैर जैसे चलिए इस गेम को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और क्वीन के लिए कुछ ऑप्शंस ढूंढते हैं। पहली ऑप्शन ढूंढते हैं क्वीन का एफ सिक्स स्क्वायर पर जाना, लेकिन उसके बाद देखिए फॉग देने की जरूरत क्या है, सीधा सीधा क्वीन जा रही है चेकमेट करने के लिए, क्वीन ई फोर चेक और वो मेट होगी। तो यानी कि किसी भी तरह से इस ई फोर स्क्वायर पर क्वीन को नहीं आने देना, रुक को तो लिया ही नहीं जा सकता।
तो क्वीन को रख देते हैं ई फाइल के अंदर ही, सेवन्थ रैंक पे रख दिया। देन हुआ knight H five check, king कहाँ जाएगा, ई थ्री स्क्वायर। देन उसके बाद कर सकते हैं क्वीन ई वन चेक और आपको यहाँ पर अपनी क्वीन गंवानी पड़ जाएगी। फ्रेंड्स बहुत कमाल का ट्रैप यहाँ Gukesh ने लगाया और गेम भी बहुत बढ़िया थी। उम्मीद है आप लोगों को भी जरूर पसंद आई होगी। आपके कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.